आप देख सकते हैं मेरा वज़न है 71.5 किलोग्राम और मेरा आइडियल जो वेट है वो 65.5 किलोग्राम होना चाहिए, यानी 6 किलोग्राम एक्सेस है। और मेरी जो वेस्ट है वो 39.5 इंच है। ये 6 किलोग्राम जो एक्सेस वेट है और जो फैट है उसको कम करने के लिए मैंने Surya Namaskar का सहारा लिया। Surya Namaskar के अलावा मैंने दौड़ को भी साथ में रखा, क्योंकि अभी पिछले 4 महीने से मैं एक्सरसाइज नहीं कर पाया था। एक तो सर्दी की वजह से और दूसरा कुछ हेक्टिक शेड्यूल था, इस वजह से। अदरवाइज़ Surya Namaskar करना मुझे बहुत अच्छा लगता है और मैंने Surya Namaskar के सहारे 13 किलोग्राम वज़न पहले कम किया था और अभी भी मुझे Surya Namaskar जो है उस पर विश्वास है कि Surya Namaskar एक ऐसी योग क्रिया है जिसके द्वारा आप बहुत आसानी से अपना वज़न बहुत कम समय में घटा सकते हैं और इसलिए मैंने पहले दिन 108 Surya Namaskar किए। ये 108 Surya Namaskar मैंने 4 महीने के अंतराल के बाद किए, इसलिए बॉडी में रिजिडिटी है और उसी की वजह से जो फ्लेक्सिबिलिटी कम होने की वजह से प्रॉपर तरीके से Surya Namaskar नहीं हो पा रहे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो माथा मेरे घुटनों को टच नहीं कर पा रहा और जो टांगें हैं वो भी कम्प्लीटली 100% स्ट्रेट नहीं है। तो ये रिजिडिटी जो बॉडी में है वो साफ नज़र आती है, परंतु हार नहीं माननी है। लक्ष्य है वो बिल्कुल स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि वज़न कम करना है और इसलिए इन चीज़ों को नज़रअंदाज करते हुए मैंने पहले दिन 108 Surya Namaskar किए। हालांकि 108 Surya Namaskar करने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी, परंतु स्टेमिना था, इसलिए मुझे ऐसा नहीं कि मुझे थकान हो रही थी, परंतु रिजिडिटी की वजह से एक फ़्लो नहीं था Surya Namaskar करने में। हालांकि मैंने जब पिछले बार वज़न घटाया था तो मैंने 500 प्लस तक भी Surya Namaskar प्रतिदिन किए और इसलिए जहाँ तक मात्रा का सवाल है वो तो मेरे लिए इश्यू नहीं था, परंतु रिजिडिटी जो बॉडी में है, स्टिफनेस, तो उसकी वजह से थोड़ी सी मुझे परेशानी हुई। खाने में मैं जो न तो मैंने पहले जब 13 किलोग्राम वज़न कम किया था तब मैंने कोई डाइटिंग की और न ही अब। हालांकि मेरा जो खाना है वो सादा और पौष्टिक होता है, जैसे आप देख सकते हैं ये जो खिचड़ी है और दही है। और मैं मीठे का भी शौकीन हूँ और इसलिए मैं चाहे कि मीठा भी खूब खाता हूँ, वो आप इस वीडियो में आगे देख पाएंगे। और जैसे मैंने बताया कि मैंने Surya Namaskar के अलावा दौड़ का भी सहारा लिया। पहले दिन तो मैंने कोई दौड़ नहीं की, परंतु दूसरे दिन मैंने 10 किलोमीटर की दौड़ की और 108 Surya Namaskar किए। इस तरह जो दूसरे दिन की जो फिज़िकल एक्टिविटी थी वो पहले दिन की बजाय लगभग 3 गुना थी। यानी पहले दिन तो मैंने केवल 108 Surya Namaskar ही किए थे, दूसरे दिन मैंने 108 Surya Namaskar भी किए और 10 किलोमीटर की दौड़ लगाई। और तीसरे दिन मैंने 108 Surya Namaskar किए और 5 किलोमीटर की दौड़ और 5 किलोमीटर की वॉकिंग। खाना जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरा हेल्दी फूड होता है, जिसमें जो सब्जी, रोटी, ये तो चने की चटनी है जो कि मुझे बहुत पसंद है, और ये दूध, एक गिलास दूध, और ये डिनर का जो है वो है। और इसके अलावा मुझे मीठा बहुत पसंद है और इसीलिए जो वेट है कई बार बढ़ जाता है। और जिसके जैसे मुझे जलेबी पसंद है तो मैंने पहले दिन हालांकि 108 Surya Namaskar किए थे, परंतु जलेबी भी 3 खाई थी। इसके अलावा जूस मैंने एक गिलास गन्ने का जूस पिया था। दूसरे दिन भी मैंने एक गिलास गन्ने का जूस पिया था। तीसरे दिन मैंने शायद जूस नहीं पिया। और ये जो आप वीडियो देख रहे हैं ये वीडियो है Surya Namaskar का, और ये मैंने पार्क में तीसरे दिन जो Surya Namaskar किए थे ये उसका वीडियो है। तीसरे दिन मैंने सुबह में 108 Surya Namaskar किए और जैसा कि आप देख सकते हैं कि बॉडी में जो फ्लो होना चाहिए Surya Namaskar के लिए वो अभी तक नहीं है, परंतु लक्ष्य है वो बड़ा क्लियर है कि Surya Namaskar के सहारे जो वेट को घटाना है, और इसीलिए मैं Surya Namaskar 108 कर रहा हूँ। साथ में सप्लीमेंट के लिए मैं दौड़ भी कर रहा हूँ ताकि जो वज़न है वो जल्दी से घट सके और ये बॉडी में रिजिडिटी है वो मुझे विश्वास है जल्दी ख़त्म हो जाएगी, स्टिफनेस बिल्कुल कम हो जाएगी और जो बॉडी बिल्कुल रिदमेटिकली कुछ समय में फ्लो करेगी Surya Namaskar करते हुए, और वो बहुत जल्द ऐसा होगा, ऐसा मुझे विश्वास है। तीसरे दिन जो 108 Surya Namaskar के अलावा मैंने 5 किलोमीटर की रनिंग की और 5 किलोमीटर की वॉकिंग की। तो इस तरह जो तीसरे दिन की जो फिजिकल एक्टिविटी थी वो 108 Surya Namaskar और आधे घंटे की रनिंग और 1 घंटे की वॉकिंग। तो ये लगभग जो तीसरे दिन जो फिजिकल एक्टिविटी थी वो लगभग 2 घंटे की थी। कैलोरीज कितनी बर्न हुई उस पर मैं ज़्यादा ध्यान नहीं देता, परंतु उसका जो रिज़ल्ट है वो बिल्कुल स्पष्ट नज़र आ रहा है। बॉडी में भी जो रिजिडिटी थी वो पहले दिन की अपेक्षा अभी कम है, इतनी ज़्यादा स्टिफनेस नहीं है। हालांकि जब मैंने पहले दिन 108 Surya Namaskar किए तो बॉडी में थोड़ा पेन था, परंतु वो मुझे पता था कि इनिशियली जब मसल्स हैं वो थोड़े स्टिफ थे, बट ठीक हो जाएंगे। खाने में जैसे आप देख सकते हैं कि हेल्दी फूड ही पाएंगे आप। मैं जंक फूड इतना ज़्यादा प्रेफर नहीं करता, कभी कभार महीने में एक आध बार भले ही खा लो, अदरवाइज़ जो है आप देख सकते हैं मैं पराठे मुझे बहुत पसंद है। तो ऐसा नहीं कि मेरी जो डाइट है उसमें घी नहीं होता, हालांकि घी सही मात्रा में होता है। ये आप देखिए कि जो अप्पे हैं सूजी से बने हुए, मैं बिल्कुल भरपेट खाता हूँ, उसमें कोई डाइटिंग नहीं। मैंने 18-20 अप्पे खाए थे जब तक पेट बिल्कुल भर नहीं गया था, फुल नहीं हो गया। तो जो वेट घटाना है वो एक अलग चीज़ है और खाना है वो एक अलग चीज़। हालांकि इसीलिए मैं जो है मेहनत करने में कोई कसर नहीं छोड़ता और नहीं खाने में मैं कोई किसी तरह की कटौती करता हूँ। मैंने जब 4 महीने पहले मैं बिल्कुल फिट था और मेरा वज़न एग्जैक्ट आइडियल वेट जो होना चाहिए वही था, यानी 65.5 किलोग्राम, और वो मैंने 100 दिन में 78.5 किलोग्राम से मैं 65.5 किलोग्राम पे आया, यानी 12.5 से 2.75 किलो के आसपास जो वज़न कम किया था। ये है आज थोड़ा सा मैंने जैसे आप देख सकते हैं चटपटा और लड्डू जो है, ये जो मिठाई में मुझे बहुत पसंद है और मैंने 5 लड्डू खाए, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मैं कितना मीठा खाता हूँ। बट इसके बावजूद जो आप देखेंगे कि मेरी जो वेस्ट है वो 39.5 इंच थी, आधा इंच कम हो चुकी है। और वज़न आप बताइए कि कितना कम हुआ होगा। और आप देखिए कि मेरा वज़न 1.6 किलोग्राम कम हो गया है, यानी 69.9 किलोग्राम है अभी।